नई सरकार से खुश है कि नाराज़ लग
नहीं नहीं वो नई सरकार क्या तीन पहिए की सरकार है सब जनता को ये डाले उन्होंने। बेकार है वो सरकार मेरे को मन में च नहीं आते। तो ये सरकार कौन सी भी होना।
आप हम तो डूबे हैं सनम, तुम्हें भी लेकर डूबेंगे। ये कहावत आप सबने ज़रूर सुना होगा और ये कहावत को nagpur जिला परिषद की योजनाओं द्वारा सिद्ध किया जाता है, ये आज हम आपको बताएंगे।
मैं आज तक पत्रकार देखा च नहीं इतनी उम्र हो गई मेरे को पचास साठ साल की।
अच्छा,
हाँ पत्रकार देखे यहाँ ये पहले बार है आप आए।
हम लोग इतने इतना दूर है आपका गांव, कोई आना नहीं चाहता, लेकिन हम लोग फिर भी आपकी समस्या के लिए आए।
नहीं नहीं ठीक है तुम और एक बार आना और।
एक बार और आएंगे, आएंगे पक्का पक्का।
हाँ बस।
नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात वीर सिंह के साथ। दोस्तों, पंचायत समिति पारशिवनी, यहाँ का एक गांव बनेरा, जो कि पारशिवनी तहसील से लगभग 40 किलोमीटर दूर और अगर हम बात करें नेशनल हाईवे की तो लगभग 50 से 60 किलोमीटर की दूरी पे आदिवासी क्षेत्र है बनेरा। हम इस गांव में पहुंचे हमारे कैमरामैन श्री अखिलेश भारद्वाज जी के साथ में और वहां पहुंचकर हम लोगों से बातचीत किए और बातचीत क्या किए हम आपको सीधा बनेरा गांव लेकर चलते हैं। क्या
तो इनको ये दो लोगों को बकरी मिली थी दो घर वाले को सरकार की तरफ से।
सरकार के तरफ से? हाँ।
तो वो बकरी को थी बीमारी और हमारे बकरे थे अच्छे।
हाँ। हाँ।
वो बीमारी की वजह से वो बकरी को बीमारी लग गई। बहुत इंजेक्शन दिए बहुत एक नहीं बची।
हाँ।
ये कुछ बचा च नहीं। अभी भी हम इसके यहाँ नहीं ये पूरी डंडोरी बकरी से भर की थी।
अच्छा, आप लोगों को जिसको बकरी नहीं मिला उसकी बकरी पहले से थी, अच्छी थी, उस
हाँ। नहीं अच्छी थी जी। वही बकरी आने से वो सब बेकार हो गया बीमारी चाहिए।
सरकार की तरफ से जो बकरियां मिली है बीमार थी और उसकी वजह से आपकी बकरियां मर गई, उसकी बीमारी आपके बकरियों में फैल गई
हाँ तो वो बीमारी थी। हाँ बीमार थी। हाँ मर गई। हाँ हाँ फैल गई। नहीं बचा बहुत ही इलाज किए हमने।
और ऐसे लोगों के साथ हुआ है।
हम्म, बहुत लोगन के मरे दस बारह घर वाले के मर गए।
तो ए, ए, मुझे एक बात बताइए, मुझे एक बात बताइए, सिर्फ आपके गांव में हुआ है या फिर आसपास के गांव में भी हुआ है?
पूरी बस्ती खाली हो गई।
पूरा आसपास में बगर गया है।
पूरा हुआ है।
हाँ।
क्या हुआ है असलियत बताइए।
वो सर्दी खांसी हुआ हाँ न पूरा हागी में गल गया न मर गया।
बकरी को हम्म, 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 मर गया।
हाँ।
ये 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 बकरी मरा हुआ दिखा रहे हैं, ये ये आपका खुद का था, इसको हम दिखाएंगे सब उसमें दिख।
हाँ ये मेरे।
खांसी आया कि नहीं तो पूरा आगी में घर गए, पूरा खाना नहीं खाते थे, कुछ नहीं, वो पूरे चले गए।
तो आप, आप क्या कैसे अपना मतलब परिवार कैसे चलाते हो?
अब क्या करूँगा, अब खाली है अभी परिवार, कुछ नहीं है अभी, खेत नहीं, बाड़ी नहीं, कुछ नहीं, अभी घूमता हुआ ऐसा ही रोजी पानी के लिए।
वो बकरी, वो बकरी की वजह से आपका घर चल रहा था क्या?
हाँ।
आपका परिवार चलाने का साधन वही था क्या पहले से?
हाँ, पहले का वही साधन था।
अब वो साधन खत्म हो गया।
साधन खत्म हो गए, अब मेरा खेले खत्म हो गए।
जिला तरफ से इन सबको गाय और बकरियों का स्कीम मिला, मिला था। इससे पहले 2-3 महीना पहले ही मेरे ख्याल से सब कुछ मिला था आप लोगों को, है ना? जिला परिषद की तरफ से, nagpur जिला परिषद की तरफ से योजना मिली थी और योजना ऐसी मिली कि लोगों को फ़ायदा कराने के लिए होता है, लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं गाँव वाले हमारे साथ हैं। गांव में अगर किसी दो व्यक्ति को फ़ायदा हुआ लेकिन नुकसान पूरे गांव को हो गया। और फिलहाल इन सब के, अ, कुछ जीवन, अ, अपना परिवार चलाने में काफ़ी दिक्कत हो रही है क्योंकि एकदम आदिवासी क्षेत्र है, यहाँ पे रोज़गार की कोई सुविधा ऐसी उपलब्ध नहीं है। आप लोगों को छोटा मोटा चीज़ करने के लिए कहाँ जाना पड़ता है?
हाँ, कहीं बाहर
मतलब कोई सामान वामान लाना है किसी को तबीयत खराब हुई तो कहाँ जाते हैं?
पारशिवनी हाँ
तो पारशिवनी जाना पड़ता है। और पेट्रोल उट्रोल डालना है तो कहाँ जाते हैं?
पारशिवनी
सब कुछ पारशिवनी मतलब यहाँ से तीस किलोमीटर दूर जाना पड़ता है आपको।
साठ रुपया किराया है जाने का और आने का साठ।
बस वस आती है?
बस एक टाइम आ रही है अभी।
या दस बारह गाँव घर के लोगों के बकरियाँ मर बारह।
आप लोगों ने इसकी कंप्लेन किया क्या कि पंचायत समिति में वीडियो को?
हाँ इसके हाँ बिल्कुल ठीक किया मैंने आरोप लगाया बीडीओ साहब के ऊपर कि आपने जो गरीब लोगों को बकरे खरीद के दिया वो ऐसे बकरियाँ खरीद दलाल के माध्यम से मरे मुर्दे बकरियों को बाज़ार में लगे आपने खड़ा किया और उन लोगों को ले लेने के लिए लगा दिए लाभार्थियों को, जिसके कारण बीमारी हमारे गांव में आई ना, उनकी तो मरे मरे फुकट फुकट वालों के, लेकिन जो परिश्रम से एक बकरी का दस बकरी, दस का पच्चीस पचास बनाए थे, उन लोगों की बकरियाँ मर चुकी।
हाँ हाँ।